चिंपाबरोध ब्लॉक कॉंग्रेस कमेटी ने किया किसान विरोधी अध्यादेश के खिलाफ हस्ताक्षर अभियान की विशेश बैठक का आयोजन किया गया चिंपाबरोध बुधवार को किसान विरोधी अध्यादेश के खिलाफ हस्ताक्षर अभियान का विशेश बैठक का आयोजन ब्लॉक कंग्रेश मीडिया प्रभारी अनीश खान ने बताया कि राजस्थान प्रदेश कंग्रेश कंग्रेश कंगेटी के अध्याक्ष कोविन सिंग। सरकार द्वारा पारित किसानों के हितों के विरुध्ध विध्यकों के। पूर्व प्रधानमान सिंग धनोरिया, गोविंग दर्बार पूर्व चेर्मेन छबड़ा पूर्व ग्लोक अध्यक्ष बागुलाल टाटू रामकरन माल्व जिला परिशत सदस्या, मन्जु शर्मा महफूज अली सैयद भावर सिंग पवार मूल्चंद शर्मा, ब्रजराज मीना, भावरलाल महता, लुकेंदर सिंग सार्थल घासी लाल मीना रशीद भाई, प्रबीन शर्मा, ब्रजराज मीना, रानु बना, शब्बीर मंसुरी राम प्रसाद गुर्जर, अलम मंसुरी सौरब जैन, सिदिक मींथूर अंकित त्यागी मुकेश डोडरिया, रंजीत म मालोनी इकराम भाई, सतीश माल्व, धनराज गुंदलाय, मांगिलाल गुर्जर, जाकिर हुसेन बिलिंडी गिर्राज कॉलखर, कुलदीप जैन महिंदर नागर, सिद्धु बना, किदार नागर, तोलाराम मीना, जितेंदर नागर, भजनलाल मीना, रामबाबु भील, प्र प्रभारी पंकजी महता ने बिल के बारे में सभी किसान भाईयों को बताया कि यह बिल किसानों को बरबाद कर देगा जो की, कॉंग्रेस सरकार ने मंदी व्यवस्था चालू की थी, जिसमें किसान अपना माल मंदी में लाकर दे सकता है, मंदी में अगर उसको सही दाम नही लगा तो वह नोसे कराकर बापस अपने घर ले जा सकता था